अब जितना मर्जी गोश्ट खाएं पेट भरके खाएं एक गिलास पीलेंगे सब कुछ हजम हो जाएगा बहुत ही जबर्दस ड्रिंक दोस्तों आज जो हम एक ड्रिंक बनाएंगे ना इद पर गोश्ट खा खागरना लोगों का हो जाता है बेडा गरत तो इन्शालला जो ड्रिंक आज मैं आपको बताऊंगा यह पीलें आप आपका पेट बिल्कुल साफ हो जाएगा मैदे की गर्मी खत्म हो जाएगी इन्शालला यह आपको पसंद भी बहुत आएगा यह पुदीना है एक गुच्छी पुदीना लेंगे इसको इस तरीके से हम साफ कर लेंगे इस गंदा पुदीना है उसको जाया कर देंगे पुदीना सहीं था इसको हमने साइट पर रख दिया और यह आडू है और यह साफ पुदीने के पते जो हमने एक उच्छी से निकाल ली है अब हम क्या करेंगे अब हम लेंगे एक आड़ू सबसे पहले तो हम इस पुदीने को ना वाश कर लेंगे साफ पानी से दो से तीन मरतबा साफ करेंगे इसके अंदर जितनी मट्टी वगरा है वो सब निकल जाएगी तो चलो पहले इसको हम वाश करते हैं यह देखें जी इस में इसको हमने अच्छी तरह वाश करना अधिना बिल्कूल साफ उत्र हो जएगा जब एक साथ पानी से वाश करेंगे ना और जो इसका गहनद वह भी सारा निकल जाएगा पुदीना अच्छी तरह वाश कर लिया और इसको स्टेगर में निकाल लिया च्छान लिया पानी का सारा वेस्ट कर दिया यह देखें अब हम क्या करेंगे इसको ब्लेंडर जग में शिफ्ट करते हैं यह इतना मज़े का ड्रिंक है कि यकीन करें इससे सब कुछ ना हजम हो जाएगा आपको सुकून हो जाएगा मैता ठंडा हो जाएगा और इसके काट लेंगे पहले अच्छी तरह आडू को ना वाज कर लेंगा इस तरह काट लेंगे आड़ो गुठली इसकी अलग कर लेंगे इसको छोटे पीस कर लें ग्रैंड होने में तरह असानी हो जाएगे इस तरीके से ना इसके छोटे पीस बना ले इसको ग्रैंड करने में असानी हो जाती है दो आडू लेंगे हम दूसरे आडू को भी इसी तरह काट लेंगे पहले अची तरह वाश कर लेंगे इस तरीके से कट करके इसके पीस अलग कर लेंगे और गुठली इसकी अलैदा कर लेंगे आप ये रेस्पी ट्राई करें ये ड्रिंक बनाएं इतना मज़े का और इतना इसका मज़े का टेस्ट होता है और क्या जबर्दस ये हाजमा कर देता आडू काटली हमने ये भी जग में शामिल कर देंगे हम पुदीने के साथ काला नमक लिया हमने हाफ टीस्पून काला नमक इसमें शामिल कर देंगे आप अपने टेस्ट के मताबिक इसको ज्यादा भी इस्तमाल कर सकतें लेगिन मैंने यहाँ हाफ टीस्पून किया इसका बड़ा अच्छा इसमें फ्लेवर आ जाएगा अब एक अधत लेंगे सेंडर से कट करेंगे इसका जूस निगाल लेंगे पहले हम किसी कटोरी में ताके इसके जो बीज है न वो अलग हो जाए अच्छी तरह इसको निचोड़ेंगे बीज अलग कर लेंगे डारेक्ट इसको जग में इसलिए नहीं निचोड़ा आप लेमन है अच्छी तरह निचोड़ लेंगे ऊप्रेज ही साथा पानी करेंगे में पानी है नहीं एक धान आप लेंगे की ये जस्त लेंग हो जबंरेंकरल करने के बाद आपको दिखें सूरत यहाँ हमने इसको अच्छे से ना ब्लैंड कर लिया इसका जूस बना लिया किसम का लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आप इसको मीठा भी है तो आप इसमें चीनी शामिल कर सकते हैं लेकिन मैं यहां चीनी शामिल नहीं करूंगा मैं अस्टीविया शामिल करूंगा जो स्वीटनर होता यह मैं शामिल कर दूँगा थोड़ा सा एक चुटकी से थोड़ा ज्यादा यह बहुत जादा मीठा कर देता लेकिन मैंने इसको थोड़ा शामिल के अब इसको एक बार बर्फ डालके और बोतल शामिल करके ब्लैंड करते हैं इसमें अब हम शामिल करेंगे आइस बर्फ यह भ सोडा शामिल करेंगे, आप किसी भी ब्रैंड का सोडा ले ले, मैं यहाँ सप्राइट शामिल का रहा हूँ, हाफ सोडा मैंने इसमें शामिल किया, और इसको एक बार दुबारा आप ब्लैंड करते हैं, सिरफ कुछ सेकेंड के लिए, जबर दस्ता हमारा ड्रिंक तियार हो चुका है, मुझे उमीद है ये ड्रिंक आप पिएंगे तो आपको ज़रूर पसंद आएगा और फाइदा भी होगा, नेक्स वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए, अलाहाफिद,